दोस्तों, कॉमेडी के नाम पर हमारे देश में एक से बढ़कर एक फुहड़ कॉमेडियन आए, जिन्होंने कभी धर्म के ऊपर, कभी हिंदू देवी देवताओं के ऊपर, तो कभी अश्लील कॉमेंट किया, कॉमेडी की। लेकिन बहुत सारे लोग इन्हें सर आंखों पर चढ़ाते हैं, बैठाते हैं। तो ऐसे कॉमेडियंस को तो लात मारकर भगा देना चाहिए। लेकिन समय के साथ डिमांड ऐसी है कि अच्छी कॉमेडी कोई करना ही नहीं चाहता है। तो आपने देखा होगा कि मुनव्वर फारूकी जैसे सड़क छाप कॉमेडियन जो माता सीता के ऊपर अश्लील कमेंट करते हैं, ऐसे बहुत सारे कॉमेडियन हैं जो एकदम सड़क छाप कॉमेडी करते हैं। इन्हें एकता कपूर जैसे अपने शो में बुलाती है, वहां पे उसे भाई बहुत बड़ा हीरो बना देती है। फिर आपने देखा होगा कि कपिल शर्मा, मुनव्वर फारूकी तो चलो एक सड़क छाप कॉमेडियन है, लेकिन कपिल शर्मा कपिल शर्मा एक अच्छे कॉमेडियन थे, लेकिन बाद में उन्होंने जब अपना कपिल शर्मा शो शुरू किया तो उसके बाद वो कैसे फैमिली शो के नाम पर अश्लीलता भरे शब्दों का प्रयोग करने लगे। अपनी माँ की उम्र की जो औरतें भी आती हैं इस शो में, उनके साथ भी अश्लील कमेंट करते हुए नजर आते हैं। जैसे कई बार आपने देखा होगा कि अपनी माँ की उम्र की औरतों के साथ भी ये कहते हैं कि जब आपका आपके पति के साथ नहीं जमता है तो फिर ये दो बच्चे कैसे पैदा हो गए हैं। इस तरह के बहुत अश्लीलता भरे कमेंट पूछे गए हैं, बोले गए हैं। माताएं, बहनें, बहुत सारी औरतें आती हैं, बच्चे रहते हैं शो में, बच्चे देखते हैं इस शो को, लेकिन बहुत गंदे गंदे कमेंट कपिल शर्मा करते हैं। इसकी लिस्ट अगर निकाली जाए तो बहुत लंबी लिस्ट हो जाएगी। तो अब shekhar suman, जो कि कॉमेडी के जाने माने बेताज बादशाह हैं, इन्होंने अपने दौर में मूवर्स एंड शेकर्स, देख भाई देख, न जाने कितने कॉमेडी शो किए। इंडियाज गॉट जो चैलेंज आया करता था, उसके बाद अब लेकर आए हैं लाफ्टर चैंपियन लेकर आए हैं। इन्होंने कहा है कि मैं लोगों को बताऊंगा कि असली कॉमेडी कैसे की जाती है, बिना फुहड़ता के साथ, बिना अश्लीलता के साथ। तो ये शो लोगों को पसंद भी आ रहा है, इसकी शुरुआत हो गई है। और कपिल शर्मा का शो अनिश्चित काल के लिए बंद हो गया है और मेरे ख्याल से इसे बंद ही कर देना चाहिए, क्योंकि इसमें कॉमेडी कम, राजनीति ज़्यादा होती है। हमने देखा कि सुशांत सिंह राजपूत के मौत के बाद भी जब अर्नब गोस्वामी सवाल पैदा कर रहे थे सलमान खान के ऊपर कि कहाँ है सलमान, तो बाद में उसे किस तरह से कपिल शर्मा शो में परोसा गया, मजाक बनाया गया और बहुत सारी चीज़ें ऐसी लेकर आई गई। अपना एजेंडा पूरा किया जाता है कपिल शर्मा शो में। तो कपिल शर्मा अब लोगों की नज़र से उतर गए हैं। फिर कैसे कश्मीर फाइल्स का विरोध किया था कपिल शर्मा शो में, उसका प्रमोशन नहीं किया गया जबकि वो दिखाया जाना चाहिए था उसे। तो ये जितनी भी चीज़ें गलत है, ये सब कुछ परोसी जाती है। और कपिल शर्मा जैसे लोग अपने पुराने वक्त को भूल गए हैं। असली कॉमेडी को अश्लील कॉमेडी में इन्होंने बदल दिया। हालांकि अब ये डाउन तो नहीं होंगे, पैसे तो इन्होंने बहुत छाप लिए हैं, लेकिन वक्त की मार जब पड़ती है तो राजा से रंक बनने में समय नहीं लगता है। आज हम देख रहे हैं कि बड़े बड़े जो अपने आप को तुर्रम खान समझते थे, बड़े बड़े बेताज बादशाह समझते थे फिल्म इंडस्ट्री का, आज एक के बाद एक कैसे उनकी सारी फिल्में फ्लॉप हुई जा रही है। पैसे की कमी नहीं है इंडस्ट्री में, ये मैं भी मानकर चलता हूँ, कोई ना कोई प्रोड्यूसर मिल जाएगा, लेकिन जब लगातार फ्लॉप फिल्में देते रहोगे तो प्रोड्यूसर भी अपने पैसे आपके ऊपर कब तक वेस्ट करेगा। अक्षय कुमार को हम देख ही रहे हैं, लगातार पांच फिल्में फ्लॉप दे दी है। आने वाली सात फिल्में वो हिट होगी कि फ्लॉप होगी ये तो कोई नहीं जानता, लेकिन फ्लॉप होने के चांसेस ज़्यादा हैं। फिर उसके बाद सलमान खान का भी आप हाल देख ही रहे हैं, शाहरुख खान का हाल देख रहे हैं, रणवीर सिंह का वही हाल देख रहे हैं, दीपिका पादुकोण, करण जौहर, सभी का वही बुरा हाल चल रहा है। तो अभी इस देश में बात कॉमेडी की हो रही है, साफ सुथरी स्वच्छ कॉमेडी की। तो शेखर सुमन ने जो बात कही है वो बिल्कुल बात सही कही है कि हम अच्छी कॉमेडी लेकर आएंगे, अश्लीलता और फुहड़ता भरी कॉमेडी लेकर नहीं आएंगे।